नमस्कार, आप देख रहे हैं जोहार झारखंड और मैं हूँ आपके साथ विभा उपाध्याय। बिहार पुलिस और एसएसबी ने झारखंड के 10 लाख के इनामी नक्सली और भाकपा माओवादियों के जोनल कमांडर अभिजीत यादव उर्फ महावीर यादव को उसके सहयोगी कुंदन यादव के साथ अरेस्ट कर लिया है। इसके पास से एक छप्पन, पाँच डिटोनेटर और संतानवे कारतूस जब्त किए गए। गुप्त सूचना के आधार पर सुरक्षा बलों ने गया के दुआरी जंगल में छापा मारकर दोनों को दबोचा है। इसके खिलाफ झारखंड के पलामू और चतरा के साथ साथ बिहार के अलग अलग थानों में इकसठ से ज्यादा केस दर्ज है। झारखंड और बिहार पुलिस पिछले तेरह साल से इस शख्स की तलाश में थी। अरेस्ट नक्सली पलामू के छतरपुर के तिलैया गाँव का रहने वाला है।
तो ये बहुत ही आ, काफी टाइम से इसको इसकी तलाश थी। गया पुलिस को, औरंगाबाद को, चतरा और पलामू पुलिस को। तो ये बहुत सारे भी मैं दूँगी आपको जो लिस्ट है। ये इसके ऊपर झारखंड में दस लाख का इनाम है और बिहार में पचास हजार का इनाम इस पे डिक्लेयर्ड है।
तो झारखंड एटीएस ने बिहार के अरवल से कुख्यात लवकुश शर्मा को अरेस्ट कर लिया। लवकुश शर्मा पिछले कुछ समय से झारखंड पुलिस के लिए सिरदर्द बना हुआ था।
काले नकाब के पीछे छिपा यही वो शातिर चेहरा है जिससे कभी रांची के बड़े बड़े व्यापारी कंपकपाया करते थे, जिसकी एक धमकी पर पूरी रांची में कोहराम मच जाता था। रांची का वही आतंक लवकुश शर्मा झारखंड एटीएस की गिरफ्त में खामोश खड़ा है। उसकी सारी हेकड़ी चकनाचूर हो गई है और अब वो अपनी किए की सजा भुगतने जा रहा है। झारखंड पुलिस की बढ़ती दबिश से घबराकर वो बिहार के अरवल में छिपा हुआ था, पर झारखंड एटीएस ने उसे दबोच ही लिया।
हाल फिलहाल एक इंट जनरेट हुआ कि यह कहीं पे छिपके रह रहा है और उसी इंफॉर्मेशन के आड़ में एक जॉइंट टीम फ्रेम किया गया था। एटीएस के साथ रांची पुलिस की टीम थी और इस टीम के द्वारा इसकी अरेस्टिंग कल अरवल से की गई है।
Most wanted criminal Lavkush Sharma पर रांची के सुखदेव नगर, बरियातू, कोतवाली और लालपुर थाने में 24 से ज्यादा केस दर्ज हैं। इनमें से ज्यादातर केस रंगदारी, धमकी, गोलीबारी और अवैध वसूली से जुड़े हैं। उसी के इशारे पर मोहराबादी मैदान में पिछले 27 जनवरी को दिन दहाड़े कुख्यात कालू लामा की हत्या कर दी गई थी। उसके नाम पर रांची के व्यवसायियों से लगातार रंगदारी मांगी जा रही थी। इस पर झारखंड एटीएस एक्शन में आई और आखिरकार लवकुश शर्मा को दबोच कर ही दम लिया गया।
हमारे पास अवेलेबल है कि 24 कांड इस पे प्रतिवेदित हैं। जैसे आप सब जानते हैं कि अब इसको रिमांड पे लेके पूछताछ की जाएगी तो ये अपने और भी जो गुर्गे के बारे में है जो कहीं छिपे रह रहे हैं या किस कांड में इसकी क्या संलिप्तता रही है और इसका जो है बेसिकली जो फाइनेंशियल एक्टिविटीज़ कहाँ कहाँ रही है तो उस बारे में हम।
झारखंड एटीएस ने रांची के आतंक को तो सलाखों में डाल दिया, पर उसके कई गुर्गे अब भी गुप्त ठिकानों पर छिपे हुए हैं। झारखंड एटीएस जल्द ही लवकुश शर्मा के गुर्गों को दबोचने के लिए छापेमारी करने जा रही है। ओम प्रकाश, न्यूज़ एटीन, रांची।